नमस्ते traders, मैं शिवम मिश्रा आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं Fearless Trader Shivam में। दोस्तों, इस video में हम एक काफ़ी रिक्वेस्टेड टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, जो रहने वाला है option chain analysis. इसमें मैं टोटल चार या पाँच पॉइंट्स कवर करने वाला हूं और मैं आपके सामने option chain की एक अलग पिक्चर रखने वाला हूं। उसके बारे में मैं आपको एक अलग पिक्चर देने की कोशिश करूंगा, एक अलग नज़रिया देने की कोशिश करूंगा जो आपको मार्केट को अच्छे तरीके से समझने में मदद करेगा। ठीक है, जब मैंने अपनी ट्रेडिंग स्टार्ट करी थी तो मैं भी OI data के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहता था। मैं काफ़ी ज़्यादा फैसिनेटेड था कि हमें किस तरीके से मार्केट में दूसरे लोगों की पोजीशंस पता चल जाती है, तो उसको लेकर मैं OI data को काफ़ी ज़्यादा एनालाइज करता था। मैंने काफ़ी ज़्यादा इसको सीखने की कोशिश की, लेकिन धीरे धीरे जब मेरी chart पर अंडरस्टैंडिंग बढ़ने लगी, मतलब मुझे जो लेवल्स थे वो chart पर दिखने लगे, मैं chart को अच्छे तरीके से एनालाइज करने लगा, तो अब मैं OI data पे बहुत ही ज़्यादा कम डिपेंडेंट रहता हूँ। मतलब मान लीजिए कभी कभार ऐसा होगा जब मैं OI data को चेक कर लेता हूँ। वैसे मेरे कोई भी जो ट्रेड के डिसीजंस होते हैं, मतलब मुझे ट्रेड लेना है या नहीं लेना है, वो OI पे बेस्ड नहीं होते हैं। तो देखिए, मैं पूरी तरीके से ना ही सही हूँ ना पूरी पूरी तरीके से गलत हूँ। तो मैं आपको जो ये लास्ट पॉइंट है हमें हमारा, जिसमें मैं आपको कंक्लूजन समझाने वाला हूँ कि आखिर आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि मेरे पास दोनों चीज़ों का एक्सपीरियंस है। अगर आप खाली OI data को एकदम डिलिबरेटली फॉलो करते हो और OI data को बिल्कुल नहीं फॉलो करते, तो क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। चलिए मैं अब एक बार आपको पॉइंट्स बता देता हूँ कि आखिर हम किस किस पॉइंट्स के थ्रू OI और ये option chain analysis को समझेंगे। पहले तो मैं open interest OI chain analysis को बेसिक में डिस्कस करूंगा, जो मुझे लगता है आप सभी को लगभग पता ही होगा। उसके बाद हम PCR के ऊपर बात करेंगे। PCR को सबसे इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स माना जाता है, जो इससे डिराइव किया जाता है OI chain analysis से, और जो आसानी से बता देता है कि मार्केट की डायरेक्शन किस तरफ हो सकती है। उसके बाद ये जो थर्ड पॉइंट है वो मेरा सबसे इंपॉर्टेंट है, और ये हो हो सकता है मतलब इस पॉइंट से आपको सबसे ज़्यादा कुछ सीखने को मिले, वो है price action versus OI data, यानी हमें chart देखना चाहिए या OI data देखना चाहिए। और लास्ट में जो ये पॉइंट है, इसमें मैं आपको एक बीच का तरीका बताऊंगा कि आखिर हमें करना क्या चाहिए, क्योंकि देखिए कोई भी मार्केट में तरीका सही या गलत नहीं हो सकता। हो सकता है कोई एक ट्रेडर हो जो खाली OI देखता है और उसने अपने आप को इसमें मास्टर कर लिया, तो इससे वो बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा रहा है, ये पॉसिबल है, तो ये गलत नहीं है। और कोई एक ऐसा ट्रेडर है जो OI के बारे में जानता तक नहीं है, वो केवल chart देख के अच्छा प्रॉफिट कमा रहा है, तो वो भी ना गलत है ना सही है। इसलिए मार्केट में राइट या रॉन्ग नहीं होता, मार्केट में राइट वही है जो आपको पैसा बना के दे। तो चलिए मैं दोनों पर्सपेक्टिव डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। अब हम शुरू करते हैं इस video को। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो ये Fearless Trader Shivam का चैनल है। यहाँ पर आपको स्टॉक मार्केट में ऑप्शन बाइंग ओरिएंटेड बहुत सारी लर्निंग वीडियोस मिलेंगी, तो आप जाके उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। और साथ ही में ये शिवम मिश्रा Telegram Channel है मेरा, जिसका नाम शिवम मिश्रा। इसका लिंक मिलेगा, आप उस लिंक से ज्वाइन करेगा, सर्च करके मत ज्वाइन करेगा क्योंकि बहुत सारे स्पैम चैनल्स हैं जो आपको वहाँ पर दिखेंगे, उनको ज्वाइन नहीं करना। शिवम मिश्रा नाम है। और यहाँ पर आप देखेंगे मैं जो भी कॉन्सेप्ट वीडियोस में डिस्कस करता हूँ उनके प्रैक्टिकल एग्जांपल्स मैं यहाँ पर आपको ट्रेड करके दिखाता हूँ जो भी लाइव मार्केट में हो रहा होता है। तो अगर आपको अपनी लर्निंग को इंप्रूव करना है तो भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही में अगर आप इस लिंक को क्लिक करेंगे तो आप मुझे पर्सनल मैसेजेस भी डाल सकते हैं। साथ ही में दोस्तों मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हो सकता है पंद्रह या सोलह तारीख को आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ आने वाला है, तो उसके लिए आप ज़रूर वेट करेगा। मैं बस थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ। चलिए अब बेकार की बातें बहुत हो गई, हम शुरू करते हैं आज के अपनी वीडियो को। चलिए अब बेसिक को डिस्कस कर लेते हैं और ये समझते हैं कि open interest और OI chain analysis क्या होता है। तो पहले मैं आपको बताता हूँ open interest क्या होता है। तो मान लीजिए कोई भी एक ऐसी स्क्रिप्ट है जिसमें option trading होती है, यानी डेरिवेटिव ट्रेड किए जाते हैं। हम एग्जांपल ले लेते हैं Bank Nifty का। तो Bank Nifty में ऑप्शन बायर भी होंगे और ऑप्शन सेलर भी होंगे। तो जो ऑप्शन सेलर की ओपन पोजीशंस होती हैं, जो भी ऑप्शन सेलर हैं यानी जो ऑप्शन को सेल करते हैं, उनके जितने भी ओपन पोजीशन होती है यानी जो ट्रेड उनके चल रहे होते हैं करंट में, उसी डेटा को हम OI data कहते हैं। Open interest data उसे ही कहते हैं। इसमें बायर का कोई भी इंक्लूजन नहीं होता है, यानी OI data बनाते समय केवल सेलर्स को प्रेफरेंस दी जाती है, इसमें बायर्स को बिल्कुल प्रेफरेंस नहीं दी जाती है। अब ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि माना जाता है क्योंकि सेलिंग के लिए हमें मार्जिन ज़्यादा ज़रूरी होता है। खैर इसको मैं पूरी तरीके से नहीं मानता हूँ, पर जो बिलीफ है मैं आपको वो बता देता हूँ। सेलिंग के लिए मार्जिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो इसीलिए जो सेलर सेल करता है उसको एक आ, समझदार माना जाता है, उसको इंटेलिजेंट माना जाता है, वो उसे माना जाता है कि वो मार्केट में बहुत ज़्यादा अवेयर है, उसको पता है कि मार्केट का डायरेक्शन क्या हो सकता है, क्योंकि उसके लिए जो रिस्क है वो रिस्क इन्फिनाइट है। देखिए ऑप्शन बाइंग मैं करता हूँ, मान लीजिए 200 का कोई मैंने प्रीमियम बाई किया तो मेरे टोटल 5000 रुपये इसमें लगने वाले हैं, तो मेरा 5000 से ज़्यादा लॉस नहीं हो सकता कभी भी, इतना गारंटी है। पर अगर वही मैं 200 का ऑप्शन सेल करता हूँ तो थियोरेटिकली वो 200 का ऑप्शन इन्फिनाइट का भी हो सकता है, यानी मेरे इन्फिनाइट पैसे का भी लॉस हो सकता है। तो इन्हीं बातों को ध्यान रखते हुए हमें केवल सेलर्स की पोजीशन दिखाई जाती है और उसी को हम open interest कहते हैं। तो ये तो हमें समझ में आ गया कि open interest का डेटा आता कहाँ से है। अब देखिए open interest दोनों तरफ होता है। मान लीजिए ऐसे यहाँ पर बनाते हैं, ये कॉल है और ये पुट है। तो कॉल और पुट दोनों सेल कर किया जाते हैं, कुछ लोग पुट भी सेल करते हैं, कॉल भी सेल करते हैं। अच्छा मैं आपको इसका समझा देता हूँ। कॉल मतलब होता है अगर मान लीजिए मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, मार्केट ऊपर जा रहा है तो कॉल का प्राइस बढ़ेगा, कॉल का प्राइस बढ़ेगा। तो मान लीजिए अगर आपका व्यू, मैं यहाँ पर एक चीज़ एक टेबल बना के समझाता हूँ आपको। ये है आपका व्यू और ये है आप बायर और ये है सेलर। इस टेबल को समझने, मान लीजिए आपका व्यू अप है, यानी आपको लग रहा है मार्केट को ऊपर जाना पड़ेगा, तो आप बायर हैं, तो आप बायर हैं तो आप क्या करेंगे, आप कॉल को बाई करेंगे क्योंकि कॉल का प्रीमियम इंक्रीज होगा अगर मार्केट ऊपर जाता है। और अगर आप सेलर हैं तो आप पुट को शॉर्ट करेंगे क्योंकि मार्केट ऊपर जाएगा तो पुट का प्रीमियम डिक्रीज होगा और इसीलिए आपने उसको शॉर्ट कर दिया, पुट को शॉर्ट करेंगे। और अगर आपका व्यू डाउन साइड की तरफ है तो आप यहाँ पर पुट को बाई करेंगे यहाँ पे पुट बाई होगा और यहाँ पर कॉल को शॉर्ट किया जाएगा। तो ये समझना सबसे पहले ज़रूरी है, क्योंकि लोग इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि पुट बाई शॉर्ट कौन करता है। तो सेलर हमेशा उल्टा करता है, क्योंकि इसको प्रीमियम को डिक्रीज करना है, इसको वो प्रीमियम बेचना है जिसका डिक्रीज होने वाला हो। तो मार्केट ऊपर जाएगा तो वो पुट को शॉर्ट कर देगा और मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है तो वो कॉल को शॉर्ट कर देगा। तो ये बायर और सेलर के बीच में डिफरेंस है यहाँ पर। तो जो ये हमने यहाँ पर लाइन बनाई थी, एक टेबल बनाई थी, मैं आपको टेबल में भी एग्जांपल दिखाऊंगा अभी प्रैक्टिकल। तो मान लीजिए कॉल या पुट का एग्जांपल है और यहाँ पर बीच में एक स्ट्राइक प्राइस लिखी हुई है। अभी एग्जाम्पल के लिए सिर्फ इतना मांग लेते हैं, ये पैंतीस हज़ार की स्ट्राइक प्राइस है और ये पैंतीस हज़ार पाँच चौंतीस हज़ार की स्ट्राइक प्राइस है। बीच का बहुत सारे होते हैं, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ अभी बस। यहाँ पे पैंतीस हज़ार की स्ट्राइक प्राइस है, चौंतीस हज़ार की स्ट्राइक प्राइस है। फिर यहाँ पर हमें बहुत सारे कॉलम देखने को मिलेंगे, पर जो दो सबसे इंपॉर्टेंट कॉलम है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं वो है, वो दो इंपॉर्टेंट कॉलम है, ये है open interest. Open interest मतलब कितना ओपन अभी पोजीशंस हैं, जो भी कॉल राइटर हैं उनके, जिन्होंने कॉल को बेचा है वो कितने ओपन पोजीशंस हैं, ये है यहाँ पे open interest देखने मिलेगा। और यहाँ पर हमें OI चेंज देखने को मिलेगा। ये इंट्राडे होता है, ये टोटल अमाउंट होता है और ये इंट्राडे होता है, मतलब कि आज कितना OI में चेंज आया वो हमें इस कॉलम में देखने मिलेगा, यहाँ पर OI। और सिमिलरली पुट में भी हमें सेम चीज़ देखने मिलेगा कि यहाँ पर कितना OI का चेंज आया और अभी open interest कितना है इस पोजीशन में। तो हमें हर एक स्ट्राइक प्राइस के हिसाब से OI मिलती है। मान लीजिए किसी ने पैंतीस हज़ार का शॉर्ट किया, किसी ने चौंतीस हज़ार का शॉर्ट किया, तो जिन्होंने पैंतीस हज़ार का शॉर्ट किया वो डेटा हमें यहाँ देखने मिलेगा और जिन्होंने चौंतीस हज़ार के स्ट्राइक प्राइस के प्रीमियम को शॉर्ट किया है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो स्ट्राइक प्राइस के हिसाब से डेटा अरेंज होता है। तो देखिए यहाँ पर मान लीजिए कि पैंतीस हज़ार पर जो कॉल राइटर है वो यहाँ पर एक सौ कॉल राइटर बैठे हुए हैं, जिसमें से मान लीजिए दस कॉल राइटर का आज एडिशन हुआ है, यानी दस पोजीशंस आज बनी है और अब टोटल पोजीशन सौ हो चुकी है, यानी कल नब्बे पोजीशन थी, आज दस और बनी और टोटल पोजीशन सौ हो चुकी है। तो वहीं जो पुट राइटिंग में यहाँ पर यहाँ पर बैठे हुए हैं मान लीजिए दो सौ लोग और जो यहाँ पर आज पोजीशंस ऐड हुई हैं बीस। तो ऐसा कुछ हमें डेटा टेबल पर देखने मिलेगा। तो अब इसका मतलब क्या है, यहाँ से हम अपने काम की चीज़ कैसे निकाल सकते हैं, तो उसके लिए आपको ये कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। मान लीजिए ये पैंतीस हज़ार का लेवल है, पैंतीस हज़ार का ये लेवल है, तो अगर मार्केट इसके ऊपर जाने लगेगा तो जो ये पैंतीस हज़ार के कॉल का प्रीमियम है वो इतना इंक्रीज हो जाएगा कि जो सेलर है उनको लॉस होने लगेगा। यानी जिन्होंने पैंतीस हज़ार के स्ट्राइक प्राइस की कॉल को सेल किया है, अगर उनके प्राइस, उसकी स्ट्राइक प्राइस से मार्केट ऊपर जाता है तो उनको लॉस होगा। और सेम चीज़ यहाँ पुट राइटर के लिए भी है कि अगर मार्केट चौंतीस हज़ार के नीचे जाता है तो इसको लॉस होना शुरू हो जाएगा। यानी इसने पैंतीस हज़ार पर अपनी पोजीशन बनाई है तो इसको लग रहा है कि मार्केट पैंतीस हज़ार के ऊपर नहीं जाना चाहिए। यानी कॉल राइटर्स के जो भी पोजीशंस होते हैं वो एक रेजिस्टेंस की तरह काम करते हैं। तो मान लीजिए दोबारा अगर पैंतीस हज़ार के पास आएगा तो ये दोबारा सेल करने की कोशिश करेंगे कि मार्केट पैंतीस हज़ार के ऊपर ना जाए और उन्हें लॉस ना बुक करना पड़े। इसी तरीके से जो पुट राइटर की पोजीशन होती है वो एक सपोर्ट की तरह काम करती है। तो मार्केट अगर नीचे आएगा तो फिर यहाँ पर जो पुट होगा उसका प्रीमियम बढ़ने लगेगा और उनको लॉस हो जाएगा, इसीलिए वो इस चौंतीस हज़ार को डिफेंड करने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए यहाँ पर अगर इसी टेबल को हम देखें तो इसे हमें पता चल गया कि पैंतीस हज़ार एक रेजिस्टेंस है और चौंतीस हज़ार एक सपोर्ट है, यानी हमारे पास कुछ ऐसी रेंज बनकर आ रही है। अगर इस रेंज के ऊपर ब्रेकआउट देता है तो ये कॉल वाले फटाफट फटाफट अपना पोजीशन क्लोज करने लगेंगे, यानी वो कॉल से अपने पोजीशन को कट करेंगे, स्टॉप लॉस बुक करेंगे या कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करेंगे, उनके ऊपर है। और इसी चीज़ को जब पोजीशन को बुक किया जाता है उसे हम अनवाइंडिंग बोलते हैं, अनवाइंडिंग। अगर कॉल को लोग बुक करते हैं तो उसे लॉन्ग अनवाइंडिंग बोलते हैं, पुट को बुक करते हैं तो पुट अनवाइंडिंग बोलते हैं। देखिए इस सबको ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं, अगर आपको कोई एक डिटेल्ड वीडियो देखनी है इस पर तो वो मैं नेक्स्ट टॉपिक पे मतलब कभी और वीडियो बना दूंगा, या आप किसी और की वीडियोस देख लें जिन्होंने इसको डिटेल में डिस्कस किया। मैं आपको बस ये बताना चाह रहा हूँ कि आखिर हमें OI चेन और Price action में क्या चीज़ का डिफरेंस है, मैं वो वाला पर्सपेक्टिव आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि आपको आखिर प्रैक्टिकली इसको यूज़ करना है, यूज़ कैसे करना है इन सभी डेटा को। तो ये तो मेरे हिसाब से आप सभी को समझ में आ जाएगा। मैं ब्रीफली ये भी बता देता हूँ कि अगर आपको OI data देखना हो तो सेम इसी तरह से आप यहाँ पर दे सकते हैं। देखिए यहाँ पर एनएसई की वेबसाइट है ये, यहाँ पर आपको OI data मिल रहा है इस पूरे कॉलम में, और यहाँ पर चेंज इन OI मिल रहा है, यहाँ आपको स्ट्राइक प्राइस मिल जा रही है, ये निफ्टी का डेटा है और सेम इसी तरीके से। तो जैसा मैंने आपको समझाया आप उस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अब मैं बहुत जल्दी जल्दी एक और इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस कर सकते देता हूँ। देखिए कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं दोबारा वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पर देखिए हम नेक्स्ट चीज़ में PCR को डिस्कस कर लेता हूँ। PCR को हम कहते हैं put call ratio, put call ratio यानी जो पुट के ओपन पोजीशंस हैं डिवाइडेड बाय कॉल के ओपन पोजीशंस हैं, इसके रेशियो को हम PCR कहते हैं। अब PCR से हमें पता चल जाता है कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कॉल में कितने ओपन पोजीशन है 100 और पुट में कितने ओपन पोजीशन है 200। तो, तो अगर हम इसको निकालने की कोशिश करें तो पुट में 200 ओपन पोजीशंस थे और इसमें 100 थे, यानी इसको हम डिवाइड करें तो आंसर हमारे पास 2 आता है। 2 आता है यानी पुट में लोग ज़्यादा बैठे हैं, पुट को लोगों ने ज़्यादा शॉर्ट किया, यानी ज़्यादा लोगों को ये लग रहा है कि पुट का प्रीमियम डिक्रीज होगा। और पुट का प्रीमियम कब डिक्रीज होगा? जब मार्केट ऊपर जाएगा। यानी अगर PCR की जो वैल्यू है वो 1 से ज़्यादा रहे, PCR की वैल्यू अगर 1 से ज़्यादा रहती है तो इसका मतलब है मार्केट बुलिश रहने वाला है, बुलिश यानी ऊपर जाने वाला, ऐसा ज़्यादा लोगों को लग रहा है। और वहीं अगर PCR की वैल्यू 1 से कम हो जाती है तो मार्केट बियरिश रहने वाला है, लोगों को लग रहा है कि अब मार्केट नीचे जाएगा। इतना बस आपको ध्यान रखना है PCR। और PCR आप कहाँ से देखोगे? PCR देखने के लिए यहाँ पर आप नीचे आ जाओगे, यहाँ आपको टोटल दिख रहा है ना 17,73,000, तो इतने टोटल कॉल में ओपन पोजीशन है और 11,85,000 टोटल पुट में ओपन पोजीशन है। तो आप इन दोनों को डिवाइड करना और जो PCR की वैल्यू आएगी उस हिसाब से आपको डायरेक्शन पता चल जाएगी। अगर थोड़ा समझने में प्रॉब्लम हो इसको तो दोबारा रिपीट करके देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। अब चलिए मैं आता हूँ मेन पॉइंट में कि आखिर chart और हमें OI में किसको फॉलो करना है, chart वर्सेस OI वाले। तो इसमें मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ। आपने वो मतलब सभी को पता होगा मुर्गी और अंडे वाली कहानी कि पहले मुर्गी आई है अंडा आई, अंडा आया है, किसी को भी नहीं पता है। तो उसी तरीके से जो इन दोनों का यूज़ और डिपेंडेंसी है वो भी समझ पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मतलब ये दोनों एक तरीके उसी तरीके से डिपेंडेंट है जैसे मुर्गी और अंडे वाली कहानी होती है। कैसे, देखिए अब इसमें मैं आपको पहले बताता हूँ कितने तरह के ट्रेडर्स होते हैं। तो मैं मान ले रहा हूँ एक जो बड़ा ट्रेडर है उसको हम बिग लिखते हैं और एक जो छोटा ट्रेडर है मतलब हमारे जैसे जो रिटेलर्स हैं उनको मैं लिखता हूँ। तो मार्केट में होता क्या, इस कहानी को समझने की कोशिश करेगा जो मैं अभी आपको सुनाने वाला हूँ। जो एक बड़ा ट्रेडर होता है वो प्राइस को देखता है, प्राइस यानी chart को देखता है। मान लीजिए वो एफ I I हो, डी I I हो, उनके एल्गोज जो भी हैं वो प्राइस पे काम करते हैं, केवल और केवल प्राइस पे। तो वो प्राइस या chart को देखेंगे और chart को देख के वो अपनी पोजीशन बनाना शुरू करेंगे जो बड़े प्लेयर्स हैं। तो पहले क्या हुआ, देखिए ये था chart, chart को बड़े प्लेयर ने देखा और उसने फिर अपना पोजीशन बनाया और उसने अपना एक पोजीशन बना लिया। तो एक हमें ये चेन समझ में आ गया कि chart को बड़े प्लेयर ने देखा, फिर बड़े प्लेयर ने chart को देख के अपना पोजीशन बनाया। अब जो पोजीशन वो किस तरीके से बनाएगा, मान लीजिए अगर उसको chart पे, पहले मैं आपको chart का भी एक एग्जांपल समझाता हूँ। हम यहाँ पर आ जाते हैं, जो मैं अभी यहाँ पे एग्जाम्पल कंसिडर कर रहा हूँ, मान लीजिए ये पैंतीस हज़ार है और ये चौंतीस हज़ार है। तो मार्केट ऐसे ऐसे ऊपर जा रहा है, मार्केट यहाँ से एक शार्प डाउनफॉल कर दिया, दो तीन दिन का chart है कुल मिला के। मार्केट फिर यहाँ कहीं ओपन होता, मार्केट फिर यहाँ गया और यहाँ पर मार्केट ने एक बियरिश कैंडल बना दी है और एक मार्केट ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, फेक ब्रेकआउट, और यहाँ पर एक बेयरिश कैंडल बन चुकी है। तो जो बड़ा प्लेयर है वो इस chart को देख रहा है, उसको पता है कि पैंतीस हज़ार पे एक रेजिस्टेंस है और मार्केट दोबारा वहाँ से नीचे आ रहा है। तो उसने क्या किया, उसको उसने यहाँ पर पैंतीस हज़ार की जो कॉल थी वो शॉर्ट करनी शुरू कर दी। तो पैंतीस हज़ार की कॉल मान लीजिए उसने सौ सौ लॉट शॉर्ट कर दिए। यहाँ पर बड़े प्लेयर ने chart को देखकर माइनस यहाँ पर सौ लॉट कॉल के शॉर्ट कर दिया यहाँ पर। तो जब उसने कॉल को शॉर्ट की तो जो हमारा open interest वाला टेबल था, यानी जो हम इसको खोल के बैठे थे, यहाँ पर हमें जो पैंतीस हज़ार की, जैसे देखिए ये हमारे पैंतीस हज़ार पर यहाँ पर हमें सौ क्वांटिटी दिखने लगी। सौ क्वांटिटी क्यों देखी? क्योंकि बड़े प्लेयर ने chart को देखकर सौ क्वांटिटी जो कॉल की थी वो शॉर्ट कर दी। यानी पहले बड़े प्लेयर ने chart को देखा, फिर उसने पोजीशन बनाया और अब जो यही पोजीशन है यही हमें open interest का जो chart है उसमें दिख रहा है, जो OI data हम जिसे कहते हैं। अब हमारे पास OI data सामने आ गया, इसके पोजीशन के कारण OI data सामने आया। और अब हमारे जैसे छोटे ट्रेडर्स आते हैं। अब छोटे ट्रेडर्स क्या करते हैं, छोटे ट्रेडर्स इस OI data को देखते हैं और तब जाके उन्हें लगता है कि क्योंकि पैंतीस हज़ार पे बहुत ज़्यादा कॉल राइटर बैठे हुए हैं तो पैंतीस हज़ार एक रेजिस्टेंस हो सकता है। तो इस OI data को देख के अब जो रिटेल ट्रेडर होते हैं उनका गेम शुरू होता है और वो अपने हिसाब से पोजीशन को बनाना शुरू करते हैं। तो यानी OI data में रिटेल ट्रेडर है वो जो सबसे लास्ट में आता है चेन में, और सबसे फर्स्ट कौन आता है? सबसे फर्स्ट आता है chart. तो अब मेरे हिसाब से यही एग्जाम्पल एक्सप्लेन करने के लिए काफ़ी है कि chart और OI data में कितना बड़ा डिफरेंस है। मतलब chart ही तो है जिस कारण ये पोजीशंस बनी, जो इनिशियल पोजीशंस बनती हैं मार्केट में वो बड़े प्लेयर्स ही बनाते हैं, वो रिटेल ट्रेडर्स नहीं बनाते। और उन्होंने क्या देखा? उन्होंने chart को देखा, उन्होंने Price action को देखा। तो Price action और OI का ये एक एनालिसिस है। तो इस हिसाब से हमें क्या पता चलता है? हमें ये पता चलता है कि अगर हम chart को समझ लें तो हमेशा हम जो OI समझने वाले ट्रेडर्स हैं उनसे आगे रहेंगे। कई सिचुएशन में OI help कर देती है, वो मैं आपको लास्ट पॉइंट में बताऊंगा, पर मैं यहाँ आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग देना चाह रहा हूँ। मैं और आपको और एक एग्जांपल समझाता हूँ, इसी से हम समझेंगे कि ये पैंतीस हज़ार का रेजिस्टेंस यहाँ पर था। तो अब देखिए एक रिटेल ट्रेडर बता रहा हूँ, मतलब जैसे कुछ रिटेल ट्रेडर्स होते हैं जो OI को नहीं फॉलो करते, वो केवल chart analysis पे बिलीव करते हैं। तो वो क्या देखेंगे, जब यहाँ पर बेयरिश कैंडल बना तो उनको chart analysis की समझ है, तो उनको भी पता चलेगा कि कल मार्केट यहाँ से बहुत अच्छा डाउनफॉल कर दिया था, तो और यहाँ पर बेयरिशनेस शो कर रहा है, तो ऐसा पॉसिबल है कि यहाँ से एक बहुत अच्छा डाउनफॉल आ जाए। तो हो सकता है कि जो उन्होंने भी एक कैंडल देखी होगी और उसके बाद हो सकता है उन्होंने भी यहाँ कहीं एंट्री ले लिया होगा। मान लीजिए कैंडल बारह बजे की है, ग्यारह पच ग्यारह पचपन की कैंडल है, बारह बजे पे बारह बजे कैंडल क्लोज हो गई। तो मान लीजिए बारह एक बारह बजे क्लोज हो गई, तो जो बड़े बड़े ट्रेडर्स होते हैं वो तो लगभग ग्यारह पचास बारह इसके खिलाफ एक्यूमुलेशन शुरू कर देंगे, मतलब इस जोन में, और वो उनकी पोजीशन बन चुकी होगी अब तक। और मान लीजिए बारह एक या बारह दो पे वो रिटेल ट्रेडर अपना पोजीशन बनाएगा जो chart को देखता है, क्योंकि उसे यहाँ बेयरिशनेस दिख रहा है, वो अपना पोजीशन बना लिया। और फिर जो क्योंकि जो हम ये chart देखते हैं इसका डेटा अपडेट होने में तीन चार मिनट लग ही जाता है, तो मान लीजिए बारह पाँच या बारह छः तक ये डेटा अपडेट होता है, और बारह छः के बाद फिर आप open interest डेटा को एनालाइज करना शुरू करेंगे। एनालाइज करने में आपको एक दो मिनट लग जाएगा, तब तक बारह आठ हो जाएगा। और मान लीजिए ट्रेड लेते लेते आपका बारह दस हो गया, यानी आप सोच रहे हैं आप टोटल दस मिनट लेट हो चुके हैं। OI data analyse करने के चक्कर में आप टोटल दस मिनट लेट हो चुके हैं, और उसके बाद आप लगभग यहाँ कहीं पोजीशन बनाएंगे, क्योंकि मार्केट तो नीचे आ चुका होगा तब तक, तभी तो आपको OI data में चेंज दिख रहा है और यहाँ से कॉल राइटिंग हो रही है। तो मार्केट नीचे आ गया, अब आपका जो स्टॉप लॉस हो सकता है पॉसिबल वो इतना बड़ा हो सकता है। इतने देर में तो बहुत सारे लोग एग्जिट करना शुरू कर देंगे, तो इसके बाद मोमेंटम भी हो सकता है थोड़ा स्लो डाउन हो जाए, या फिर मार्केट को नीचे जाना हो तो वो जाएगा ही, पर आपका यहाँ पर एसएल बड़ा हो जाएगा और आप इसमें लेट हो जाएंगे। तो ये एक डिसएडवांटेज है OI analysis करने का। और अगर आप chart को बिलीव करते हैं, chart पर बिलीव रखते हैं, तो chart आपको खुद जो OI में चेंज होने वाला है वो आपको chart पहले ही बता देगा। देखिए कुछ लोग बोलते हैं कि आज मार्केट में बहुत ज़्यादा शॉर्ट कवरिंग आ गई, तो उस शॉर्ट कवरिंग को समझने के लिए हमें OI data को जानना पड़ेगा। तो ऐसा कुछ भी हमें जानने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस बनाया है तो जो chart को देखते हैं वो इस रेजिस्टेंस को देख के तो सेल करेंगे। और मान लीजिए मार्केट नीचे आया, फिर अगले दिन मार्केट यहाँ गया, मार्केट फिर थोड़ा नीचे आ गया और ज़्यादा सेलर्स आ गए, और मार्केट यहाँ ज़्यादा नीचे नहीं गया, मार्केट फिर इसको ब्रेक करता है। तो जैसे ही ब्रेक करेगा तो इतने यहाँ पर जो सारे सेलर्स थे वो तो निकलना शुरू कर देंगे ना। वो तो हमें क्लियरली chart में ही दिख रहा है कि एक रेजिस्टेंस एरिया था जिसका ब्रेकआउट आया है, तो यहाँ पर जो सारे सेलर्स थे वो अब अपनी पोजीशन को बुक करेंगे जो वेट कर रहे थे बड़े टारगेट के लिए। तो इसी को OI data में आप अनवाइंडिंग बोल दोगे कि उनका कॉल शॉर्ट हो रहा है, या फिर आप बोल देंगे ये, ये शॉर्ट कवरिंग रैली आ गई, ये सारी चीज़ें। बल्कि आपको मतलब आपको अगर बहुत अच्छे अच्छे टर्म्स यूज़ करना है तो आप OI की वीडियो जाके देखिए, वहाँ पर आप OI analysis सीखिए और आप उस टर्म से बात कर पाएंगे। पर अगर पर अगर आप सिंपल chart को भी समझते हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस, तो भी आपको ये सारी जो सारा जानकारी आपको एक ये वाला टेबल सारा जानकारी देने वाला, वो आपको chart खुद पहले से तैयार करके देता है। तो इसलिए chart को समझना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर किसी के पास chart की अंडरस्टैंडिंग नहीं है और वो सोच रहा है कि OI data के बिलीव में ही वो सारा काम कर लेगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। पर जिसको chart की एनालिसिस है, जिसको chart के बारे में एनालाइज करना आता है, Price action को समझता है, वो OI data को और अच्छे तरीके से यूज़ कर सकता है। मैं OI data को यूज़ करने बिल्कुल मना नहीं कर रहा हूँ, अगर आप यूज़ करते तो आप करते रहिए। जो चीज़ मैंने पहले ही बताया ना, गलत सही कुछ भी नहीं होता, मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। अगर आपके लिए OI data काम करता है तो आप यूज़ करिए, और अगर आप अभी आपने कुछ नहीं किया तो आप कुछ दिन OI data भी यूज़ करके ट्राई कर लीजिए, कुछ दिन जो मैं तरीका बता रहा हूँ वो भी यूज़ करके ट्राई कर लीजिए, फिर जो आपके लिए काम करे आप वही करिए। तो फिर यहाँ पर मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि प्राइस सुप्रीम है, जो प्राइस है उसी से सब कुछ होता है। अगर आप Price action को, प्राइस एनालिसिस को समझ लेंगे तो आपको किसी भी OI data की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो I hope ये वाला पॉइंट क्लियर हो जाएगा। जो अगर ये नहीं समझ में आया तो इस वीडियो का मकसद पूरा नहीं हो पाएगा, तो नीचे कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा अगर अभी कोई भी कंफ्यूजन हो। चलिए अब मैं आपको एक बेस्ट तरीका क्या बताता हूँ। बेस्ट तरीका ये बताता हूँ कि आपका नंबर वन, आपको प्रायोरिटी अपना डिफाइन करना है कि मैं क्या, क्या प्रायोरिटी रखूँगा, कि अगर मुझे दो डेटा वो लग रहे हैं काउंटर इंट्यूटिव लग रहा है, एक दूसरे के खिलाफ लग रहे हैं, तो मैं किसके साथ जाऊंगा। तो आपको प्रायोरिटी में नंबर वन पे अपना प्राइस रखना है। मैं प्राइस और chart को देखूंगा नंबर वन प्रायोरिटी से, मतलब अगर मुझे कंफ्यूजन हो रहा है प्राइस chart और OI data में, तो मैं प्राइस को फॉलो करूंगा, उसके हिसाब से मैं अपने ट्रेड डिसीजंस को लूंगा। और नंबर टू प्रायोरिटी जो होगी वो आपका OI data होना चाहिए। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। और OI data के बारे में मुझे पता है मैंने सारे टॉपिक को डिटेल में डिस्कस नहीं किया क्योंकि इस वीडियो का मकसद कुछ और था। OI data के बारे में तो आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, पर मैं आपको समझाने वाला हूँ एक मतलब समझाना चाहता हूँ कि एक प्रैक्टिकल तरीका आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अब मान लीजिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ जो, जो सबसे ज़्यादा माना जाता है, PCR का एग्जाम्पल, पुट कॉल रेशियो का। तो पुट कॉल रेशियो में जैसा मैंने बताया कि अगर पुट की तरफ ज़्यादा है तो हमें ऐसा हो सकता है कि अपसाइड रैली देखने को मिले। तो इससे हमें ये सोच लेना है कि बहुत सारे ऐसे सेलर्स हैं जो सोच रहे हैं मार्केट को ऊपर जाना चाहिए। तो आप Price action को अब एनालाइज करना चाहिए, मतलब मार्केट में आप ये मान लो कि वो सोच रहे हैं कि मार्केट को ऊपर जाना, वो सही है या गलत है उस पर मत सोचे, हो सकता है वो सारे के सारे गलत हो। फिर आपको अब अपने chart को एनालाइज करने बैठना है कि क्या उनका जो व्यू है, क्या उनका डायरेक्शन सही है, क्या आपको भी लग रहा है कि मार्केट का जो Price action है वो बुलिश है या फिर बियरिश है। तो उस हिसाब से यानी आप OI data को एक एज अ टूल यूज़ करिए, एक as a confirmation, as a trade decision use मत करिए। इसको बस एक ऐसा टूल, एक ऐसा रिसोर्स यूज़ करिए कि जो आपको बताएगा कि दूसरे लोग क्या सोच रहे हैं। अब दूसरे लोग के सोच को आप मार्केट का जो ये Price action है chart खोल के उसमें टेस्ट करना शुरू करिए, क्या मार्केट ऊपर जाना चाहिए, क्या आपको लग रहा है कि मार्केट हायर हाइज बना रहा है या फिर मार्केट कोई ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। तो आपको उस हिसाब से प्राइस को एनालाइज करना और देखना है क्या OI data के साथ मैच कर रहा है, तो ही आप कंफर्मेशन ले सकते हैं। और अगर OI data के साथ मैच कर रहा है तो कोई बात नहीं, अच्छी बात है, आप अपने प्राइस के हिसाब से ट्रेड लीजिए। और, और मैं अब एक छोटा सा पॉइंट ऑप्शन बायर के लिए भी डिस्कस करूंगा।
देखिए ऑप्शन बायर के लिए तो मेरे हिसाब से OI डेटा बहुत ही ज़्यादा यूजलेस हो जाता है, क्योंकि ऑप्शन बाइंग में आप स्टॉप लॉस ज़्यादा से ज़्यादा कितना पॉइंट का लगाओगे, Bank Nifty का 70 से 100 पॉइंट का, जो मोमेंटम ट्रेडर है। देखिए अगर आप होल्ड करते हैं ऑप्शन बाइंग में भी, अपने ऑप्शन को होल्ड करके रखते हैं तो आपके लिए OI डेटा बहुत यूजफुल है, या फिर आप सेल करते हैं तो भी आपके लिए OI डेटा यूजफुल है। पर अगर आप एक मोमेंटम ट्रेडर हैं, मतलब आपको मोमेंटम चाहिए, चाहे वो 100 पॉइंट का हो, 150 पॉइंट का हो, 200-300 पॉइंट का हो, और आपका स्टॉप लॉस अक्सर 70 से 100 पॉइंट के बीच में रहता है, तो इतने छोटे स्टॉप लॉस में आप OI डेटा को देख के कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते हो। OI में जो स्ट्राइक प्राइस होती है वही 100-100 के डिफरेंस में होती है। तो इसीलिए हमें इस बात को ध्यान रखना है कि इस चीज़ को ऑप्शन बायर कम ही यूज़ करे तो ज़्यादा सही रहेगा। जो मोमेंटम ट्रेडिंग करते हैं, जो होल्ड करते हैं वो अपने साथ रख सकते हैं, क्योंकि 70 से 100 पॉइंट तो मार्केट ऐसे ही वोलेटाइल हो जाता है। तो अगर आप ये सोच के रखेंगे कि 35,000 में बहुत ज़्यादा पुट राइटर है और 35,000 क्रॉस नहीं करेगा मार्केट ऊपर की तरफ, तो और मैं 35,000 का रेजिस्टेंस लगा देता हूँ, तो ये बिल्कुल रहता है। मार्केट 35,020 भी जाएगा, 35,040 भी जाएगा, फिर नीचे आ जाएगा, और फिर बाद में लगेगा आपको एक क्रॉस तो किया नहीं, थोड़ा सा ऊपर जाके नीचे आ गया, पर आपका एसएल तो चले जाएगा इतने में। तो इसलिए ऑप्शन बायर इसको कम ही यूज़ करे वो सही रहेगा। अब मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ। देखिए जो Bank Nifty होता है उसमें हर 100 के स्ट्राइक प्राइस पे बहुत सारे सेलर्स बैठे रहते हैं, हर 100 100 के स्ट्राइक प्राइस में, मतलब हाँ देखिए चौंतीस, तीन सौ, चौंतीस, चार सौ, तो हर सौ सौ पॉइंट के पर सेलर बैठे रहते हैं। और वहीं जो निफ्टी होता है, निफ्टी पे हर 50-50 पॉइंट पे बैठे रहते हैं, पर 50 में मतलब जो 50 वाला होता है उसको इंपॉर्टेंस नहीं देते। तो निफ्टी मान लीजिए 100 पॉइंट पर सेलर्स बैठे हुए हैं, तो मान लीजिए मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है 34,220 पे, 34,220 पे ट्रेड कर रहा है, और अब मार्केट 34,300 को क्रॉस करने वाला है। तो जब 34,300 क्रॉस करेगा तो मार्केट यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर सकता है, क्योंकि ये सेलर्स चाहेंगे जो 34,300 का जिन्होंने कॉल को सेल किया वो चाहेंगे इसको डिफेंड करना, तो वो हो सकता है एक्स्ट्रा क्वांटिटी सेलिंग स्टार्ट कर दे, तो मार्केट थोड़ा रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। बस इतना है, मार्केट यहाँ रुकेगा नहीं, मार्केट ऐसा नहीं होगा कि घूम जाएगा या पूरा रुक जाएगा, बस मार्केट हल्का रेजिस्टेंस फेस करेगा, और अगर ये फेल हो जाते हैं, जो कि अक्सर हो जाते हैं, तो मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर लेगा। तो इसको टारगेट प्लानिंग में आप बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आप चौंतीस दो सौ बीस पे बाइक है और आपको लग रहा है चौंतीस तीन सौ के ऊपर मार्केट एक स्पाइक मार के आ गया, तो कुछ क्वांटिटी अपनी निकाल लीजिए। बाकी अगर आपको व्यू ज़्यादा ऊपर का मार्केट में मोमेंटम आया हुआ तो बैठे रहिए। तो फिर यहाँ पर ये सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो मुझे लगता है एक Price action के बारे में आपको जानना चाहिए। देखिए मैं OI open interest में बहुत सारे कॉन्सेप्ट, अगर आप इसमें देखने लगेंगे ना आपको एक एक घंटे की वीडियो मिलेंगे जो आपको एकदम डिटेल में समझाएंगे कि इसको कैसे एनालिसिस करना है। पर मुझे जो लगता है अपने एक्सपीरियंस से कि जो अगर आप प्राइस को समझ जाएंगे तो किसी भी OI डेटा से पहले आपको प्राइस ही इंडिकेशन दे देगा कि OI में क्या चेंज होने वाला है, क्योंकि ओपन पोजीशंस भी तो उसी हिसाब से बनती है ना, Price action को देख के ही, जैसा मैंने आपको chart में समझाया था। तो I hope ये चारों पांचों पॉइंट आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। आप चाहें तो मुझे टेलीग्राम पे पर्सनल मैसेज करके भी पूछ सकते हैं, अगर कोई भी डाउट हो मैं वहाँ पर भी रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।